अरे ये क्या लाए हो? ये तो raavan का पुतला लग रहा है।
हाँ, ये हमने raavan का पुतला बनाया है। आज dussehra है, सोसाइटी में raavan दहन होगा, हम यह भी जलाएंगे, बड़ा मजा आएगा।
raavan दहन तो कर लोगे, बट जानते कितना हो ramayan के बारे में?
ramayan भगवान श्री राम की जीवन यात्रा है। वो राजा दशरथ व देवी कौशल्या के पुत्र थे। ayodhya के चारों राजकुमारों में सबसे बड़े। राजा जनक ने देवी sita के स्वयंवर के लिए शिव धनुष की प्रत्यंचा चढ़ाने की शर्त रखी थी। वो जब राम जी ने उठाया तो धनुष ही टूट गया।
नहीं, ये मेरा है, मुझे दो। नहीं, ये मेरा है, मुझे दो। टूट जाएगा, छोड़ दो। जब देखो लड़ते रहते हो।
अरे अरे झगड़ो मत। हाँ बताना किसने तोड़ा?
मैंने नहीं तोड़ा, मुझे नहीं पता किसने तोड़ा। हम तो खेलने आए थे। चलो पहले बैडमिंटन खेलते हैं, कोर्ट खाली है, फिर साइकिल भी चला लेंगे।
आज dussehra है, कुछ देर बाद raavan दहन होगा, वो देखना।
अच्छा, मेरे दादाजी ने बताया था कि कुछ जगहों पे raavan की भी पूजा होती है। noida में मीरठ के पास ही उनका ससुराल था, वहां पे भी raavan की पूजा होती है। है? मुझको तो पता ही नहीं था।
हाँ, मेरे दादाजी ने भी बताया था कि वो छह शास्त्रों और चार वेदों के ज्ञाता थे। उनकी परम शिव भक्ति और ज्ञान के कारण उनकी आज भी दक्षिण भारत में पूजा होती है। और मैंने तो सुना है कि यही ग्रेटर noida के bisrakh गांव में उनका जन्म हुआ था और कहाँ लंका जाकर उन्होंने शासन किया।
हमारा भारत देश भी कितना अनोखा है, जहां raavan को उनके ज्ञान के लिए पूजा जाता है तो sita जी के अपमान के लिए जलाया भी।
अरे किस बारे में बात कर रहे हो तुम सब?
यही कि ramayan के बारे में कौन कितना जानता है।
ramayan उसमें तो नवदुर्गा की पूजा के बाद दसवें दिन श्री राम ने raavan के नाभि में तीन बार का वध किया था। हर साल दशहरे में एक बार।
अरे सीधी बात है, raavan को उनके जैसा बन के तो नहीं मारा जा सकता। मार तो सिर्फ वही सकता है जिसमें गुण हो, शक्ति हो, परंतु अहंकार नहीं हो। यही तो श्री राम में थे, उनमें गुण था, शक्ति था, परंतु अहंकार नहीं था। वो अपने अधिकार से ज्यादा अपने कर्तव्य पर ध्यान देते थे।
इसका क्या मतलब है कि अधिकार से ज्यादा कर्तव्य पर ध्यान देना चाहिए?
अब यहाँ देखो, ये लोग एक रैकेट को लेकर झगड़ रहे हैं। वहाँ एक श्री राम थे जो एक बार कहने पर राजगद्दी छोड़ अपने भाई लक्ष्मण और पत्नी sita के साथ चौदह साल के लिए वनवासी चले गए।
और हनुमान जी ने तो संजीवनी बूटी के लिए पूरा पहाड़ ही उठा लाए थे जब लक्ष्मण जी बेहोश थे।
और एक मेरा भाई है जो यही कोशिश करता रहता है कि पापा से मेरी डांट कैसे पड़वाए।
हमारे देश के संविधान में भी नागरिकों के अधिकार के साथ साथ कर्तव्यों के बारे में भी बताया गया है और मूल संविधान में रामायण के चित्र भी बनाए गए हैं। और एक हम लोग हैं जो अधिकार पाने में लगे रहते हैं, कर्तव्यों की ओर तो कोई ध्यान ही नहीं देता।
हाँ भाई, सब यही बताते रहते हैं कि दूसरों को क्या करना चाहिए, कोई यह तो सोचता ही नहीं है कि खुद क्या करना चाहिए।
भैया एक बात बताओ, raavan के सच्ची में दस सर थे?
आजकल तो दो सर होने पर भी लोग ऑपरेशन करवा लेते हैं। raavan दस सर के साथ कैसे घूमता होगा?
मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, दस सिर के साथ वो खाना कैसे खाते थे और घर में कैसे जाते थे? पिज्जा में भी इतने पीसेस नहीं होते, raavan कैसे खाता होगा?
अरे ये हजारों साल पहले पिज्जा नहीं होते थे। raavan के दस सिर, दस इंद्रियां और दस शास्त्रों के ज्ञान के प्रतीक थे। उनकी एक इच्छा पूरी होती तो दूसरी उभर आती, जिसको भगवान भी नहीं रोक पाते। जैसे तुम पापा के साथ मॉल जाओ, अपने पसंद का खिलौना ले लो और फिर जब तुम्हारे भाई को मिले तुम वो भी लेना चाहो।
अच्छा, अब समझ आया कि raavan के सर प्रतीक थे। अगर अब होते तो मोटरसाइकिल चलाते हुए भी उन्हें दस दस हेलमेट लगाने होते और गाड़ी तो चला ही नहीं पाते।
चलो रैकेट रख के आते हैं, फिर raavan दहन देखेंगे।
जब एक सोने का हिरण जो ना कभी किसी ने देखा था, जो ना कभी किसी ने सुना था, जो कभी हुआ ही नहीं था, उसको पाने की इच्छा ने रघुनंदन श्री राम को घेर लिया। इससे ये पता चलता है कि कैसे लालसा हमारी सोच पर हावी हो जाती है। इसी को कहा गया है विनाश काले विपरीत बुद्धि।
बात तो ठीक है, पर मन में सवाल है, आज इक्कीसवीं सदी चल रही है, ऐसे में हजारों साल पुराने ग्रंथ के आज के साइंस और टेक्नोलॉजी पर क्या असर पड़ता है?
है क्यों नहीं? आज दुनिया भर के लोग कैसा शासक चाहते हैं? वही ना जिसको कोई लालच ना हो, जो अहंकार में आके अपने देश को युद्ध में ना झोंक दे, जो जनता में भेदभाव नहीं करे। शबरी के दिए झूठे भेर खा लेना, निषाद राज, सुग्रीव, विभीषण से दोस्ती निभाना, इसके उदाहरण है। जो मानवीय मूल्य मनुष्य में होने चाहिए वही तो श्री राम में थे।
शांतिपूर्ण से अस्तित्व का उदाहरण भी श्री राम ने ही दिया। जब उन्होंने raavan का वध तो किया, परंतु उनके देश पर कब्जा नहीं किया, बल्कि उनके भाई विभीषण को राज्य सही तरीके से चलाने के लिए सौंप दिया। ना तो कब्जा किया, ना अंग्रेजों की तरह कॉलोनियां बसाई। रूस यूक्रेन का वॉर कब से चला आ रहा है और चाइना तो तिब्बत पर कब से कब्जा करके बैठा है। भारत ना तो आज भी पहले आक्रमण करता और ना किसी पर कब्जा करता। श्रीलंका की भी आज ही मदद कर रहा है। यही तो जियोपॉलिटिक्स है जिसकी शुरुआत श्री राम ने की थी।
हाँ, अगर साइंस, टेक्नोलॉजी और मिलिट्री से ही देश महाशक्ति बनते तो छोटे देश जैसे जापान, सिंगापुर और ताइवान भी महाशक्ति होते। विज्ञान तो विनाश और विकास दोनों की वजह है। वैसे तो तैरने वाले पत्थरों का ramsetu बना लेना, हनुमान जी का उड़कर लंका पहुंच जाना और पुष्पक विमान तो वैज्ञानिकों के लिए आज भी आश्चर्य का विषय है। उनकी वानरों और वनवासियों की सेना बना लेना किसी मैनेजमेंट कोर्स से कम नहीं।
हाँ भाई, हनुमान जी की बात सुनकर एक किस्सा याद आ गया। जब भरी सभा में raavan ने पूछा, हे वानर, तुमने हमारा नाम और कीर्ति नहीं सुना? हनुमान बोले, अब वही है जिनको वानर राज बाली ने अपनी काठ में दबाकर छह महीने तक घुमाया था।
हाँ, बात तो तुम सब ठीक कह रहे हो। श्री राम ने भगवान के रूप में ही नहीं बल्कि इंसान के रूप में पूरा जीवन जिया और ये करके दिखाया कि इंसान भी क्या कुछ नहीं कर सकता। उनके कर्तव्य बोध, धैर्य और ज्ञान के कारण वो राम से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम बने। ramayan सिर्फ एक ग्रंथ नहीं बल्कि हमारे अपने अंदर घटित होता है। जिसने अपने अंदर लालच, घमंड की भावना को बढ़ा लिया, समझो वही raavan बन गया।
हाँ भाई, बट मन में एक सवाल आता है, raavan आज होता तो क्या कहता?
मैं बताऊं क्या कहता?
हाँ हाँ।
raavan raavan क्या कहते हो, तुम राम बनकर दिखलाओ तो। निज अंतर मन से पूछो, निज अंतर मन से पूछो, क्या मैं था क्रूर तुमसे ज्यादा? मुझे जलाने से पहले निज करनी पर पछताओ तो। अपने अंदर के raavan को तुम स्वयं जलाओ तो। किया स्त्री का अपमान तो वर्षों से जलता आया हूँ, किया स्त्री का अपमान तो वर्षों से जलता आया हूँ। तुम इस गलती को मत दोहराओ, अपने अंदर के raavan को तुम स्वयं जलाओ तो। श्री राम न सही लक्ष्मण, sita या हनुमान ही बनकर दिखलाओ तो।
इक्कीसवीं सदी का ये श्रेष्ठ भारत तभी बनेगा जब हम श्री राम के बताए गए बातों को आधुनिक विकास और अपने कर्तव्य पर ध्यान देंगे।
चलो सब आ गए, raavan दहन देखते हैं।
हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की, हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की, ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की, ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की।
बोलो सियावर रामचंद्र की जय। सियावर रामचंद्र की जय। आप सभी को विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं।